ज़रा ये रील देखिए।
Today we are going to see one ancient Indian technology. See, it will automatically turn towards the sky. It means there is a water resource available below this uh, ground.
तो चलिए एक काम करें, हम भी एक नारियल लेते हैं और देखते हैं कि क्या हम भी यही सेम चीज़ कर सकते हैं। मेरा नाम है प्रणव और आप देख रहे हैं science is dope. जब मैंने इस रील को पहली बार देखा तो मैंने सोचा कि ये काफ़ी नई चीज़ है। मुझे लगा इसे डिबंक करना बहुत आसान होगा, क्योंकि मुझे लगा कि वो अपनी उंगलियों से उसे उठा रहा है। मैं इंस्टाग्राम पर इसको डिबंक करते हुए एक वीडियो डालने ही वाला था, तभी मुझे एक और वीडियो मिली जो मुझे इस यूट्यूब वीडियो की तरफ ले गई। लेकिन जब मैं ये वीडियो देखी तो दो चीज़ें हुई। पहले मुझे पता चला कि ये अंधविश्वास जितना मैंने सोचा था उससे भी ज़्यादा बड़ा है, खासकर गांव के इलाकों में जहां कुएं खोदने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। और दूसरा, मैंने ध्यान दिया कि ये इंसान नारियल को उठाने के लिए अपनी उंगलियों का इस्तेमाल नहीं कर रहा है, तो आखिर ये कर कैसे रहा है? मैंने इसके पीछे का सच पता लगाने का निर्णय लिया। इसके जवाब की तलाश में सबसे पहले मैं यूट्यूब पर गया। वहाँ मुझे दो चैनल मिले जिन्होंने इसको इंग्लिश में समझा रखा था। इन दोनों वीडियो में ही ये दावा किया गया कि पानी ज़मीन में होने के कारण इलेक्ट्रोमोटिव और मैग्नीटोमोटिव फोर्स बनाता है, जो नारियल के अंदर पानी में जो मिनरल्स हैं उन्हें अफेक्ट करता है। दूसरे चैनल ने इस चीज़ को दो एल शेप्ड रॉड्स को लेकर समझाया, जो कि नारियल को यूज़ करने जैसा ही है। उसने दावा किया कि चार्ज आपके शरीर से होते हुए उन आयरन रॉड में जाता है, जिससे वो एक दूसरे से रिपेल होते हैं, क्योंकि उनमें एक ही प्रकार का चार्ज है। सबसे पहली बात कि इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म इस तरह से काम नहीं करते। ये दोनों ही चैनल साइंटिफिक टर्मिनोलॉजीज का इस्तेमाल करते हैं ताकि वो इसे सही साबित कर सकें, लेकिन आप ऐसे दावों से धोखा मत खाना। मुझे जानकर अच्छा लगा कि कई रीजनल चैनल्स ने इसको समझाते हुए वीडियो बनाई है, पर उनमें से कोई भी Hindi में नहीं थी। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं ही ये वीडियो बनाऊं और बाकी लोगों तक इसको पहुंचा दूं। ज़मीन के नीचे के पानी को ढूंढने की इस प्रक्रिया को डिवाइनिंग या डाउजिंग कहा जाता है। इसका एक और वर्जन है जहां नारियल की बजाय एल शेप्ड रॉड्स का यूज़ किया जाता है। ये वर्जन भारत के बाहर काफ़ी पॉपुलर है, लेकिन भारत में आपको नारियल वाला वर्जन ही मिलेगा। जेम्स रैंडी, जो कि एक लोकप्रिय जादूगर थे, उनकी एक डॉक्यूमेंट्री है जो आपको यूट्यूब पर मिल जाएगी। इस डॉक्यूमेंट्री में जेम्स ऑस्ट्रेलिया के वाटर डिवाइनर्स को एक्सपोज कर रहे हैं डबल ब्लाइंड ट्रायल का इस्तेमाल करके।
All claim to have successfully divined water running through plastic pipes. Throughout Australia, water diviners are earning good money by telling farmers where to sink their bores, and now the cream of them are about to put their claims to the test.
मैं इसे नीचे लिंक कर दूंगा, लेकिन आज मैं आपको नारियल वाली ट्रिक को एक्सपोज करके दिखाऊंगा।
चलिए इसी से ट्राई करते हैं। अरे लगता है इधर पानी है, अरे इधर भी पानी लगता है और यहाँ भी, अरे यहाँ भी पानी है, लगता है हम किसी समुद्र के ऊपर ही खड़े हुए हैं। जी नहीं, मैं बस मजाक कर रहा हूँ। ये देखिए, इस जगह जहाँ पहले पानी मिला वहाँ पर अब पानी नहीं है। अरे नहीं, यहाँ तो पानी है। अरे अब पानी चला गया, अरे पानी फिर आ गया। मैंने सोचा क्यों ना इसे बकेट्स के साथ भी ट्राई करूँ। तो यहाँ मेरे पास दो बकेट्स हैं, एक में पानी है और दूसरी खाली है। और आप देख सकते हैं कि नारियल दोनों के ऊपर ही लेटा हुआ है। लेकिन अगर आप चाहें तो आप नारियल को खड़ा भी कर सकते हैं दोनों बकेट्स के ऊपर, फ़र्क नहीं पड़ता उनमें पानी है या नहीं। ये पूरी चीज़ सरासर स्कैम है। आप इस मेथड का यूज़ करके ज़मीन के नीचे पानी नहीं ढूंढ सकते। जेम्स रैंडी ने अपनी डॉक्यूमेंट्री में साफ-साफ बताया कि इस तरीके से पानी मिलने और एक रैंडम गेस करके पानी मिलने के चांसेस बराबर हैं। तो फिर ऐसा क्यों होता है? इस चीज़ को समझाने का सबसे पॉपुलर एक्सप्लेनेशन ये है कि आप अपनी उंगलियों को बहुत हल्के से हिलाकर नारियल को धक्का देकर उसे खड़ा कर सकते हैं।
Watch. Clearly I'm not trained enough to do this, but yeah, that's, that's basically what happens.
इस चीज़ को आइडियोमोटर इफेक्ट के नाम से जाना जाता है और ये हमेशा इंटेंशनल नहीं होती। ऐसा नहीं है कि ये लोग हमेशा बेवकूफ़ बनाने के लिए ऐसा करते हैं। इनका दिमाग एक आउटकम को एक्सपेक्ट करता है तो उसके रिस्पॉन्स में उनकी उंगलियां या उनके हाथ अपने आप हिल जाते हैं। और यही चीज़ जब आप एल शेप्ड रॉड्स या नारियल के साथ करते हैं तो हमें ये स्कैम देखने को मिलता है। यही सेम चीज़ आपने फिल्मों में देखी होगी जब लोग वीजा बोर्ड्स का यूज़ करते हैं या फिर जब लोग रुद्राक्ष का इस्तेमाल करके पॉजिटिव या नेगेटिव एनर्जी का पता लगाते हैं। यही एक्सप्लेनेशन आपको इन दो चीज़ों के लिए भी मिलेगा। लेकिन इस एक्सप्लेनेशन से मैं पूरी तरह से संतुष्ट नहीं हूँ। मेरे मन में अभी भी कई सवाल है, जैसे कि नारियल सीधा ही क्यों खड़ा होता है, वो पीछे क्यों नहीं गिरता, या फिर एल रॉड्स एक दूसरे से दूर क्यों जाती हैं जब हम अपने हाथ को थोड़ा ऊपर करते हैं। मुझे इन चीज़ों के जवाब किसी वीडियो में नहीं मिले तो मैंने इनके जवाब इस वीडियो में देने का डिसीजन लिया। एक पेंडुलम अपने सेंटर ऑफ मास पर रुका रहता है। इस समय पेंडुलम का बॉब सबसे लोएस्ट पॉइंट पर है। अगर आप इसे हिलाने की कोशिश करेंगे तो कुछ समय के बाद ये वापस इसी जगह आ जाएगा। ऐसा इसीलिए क्योंकि ये पॉइंट सबसे स्टेबल पॉइंट है। लेकिन ऐसा क्यों होता है? सिर्फ पेंडुलम ही नहीं, हर ऑब्जेक्ट अपने सेंटर ऑफ मास के सबसे लोएस्ट पॉइंट पर स्टेबल होता है और उसी की तरफ जाने का ट्राई करता है। आप इसे किसी भी चीज़ के साथ ट्राई कर सकते हैं। जब आप किसी चीज़ को उसके बैलेंसेस से हटाते हैं तो वो गिर जाती है क्योंकि उसे अपने सेंटर ऑफ मास के लिए एक नया स्टेबल पॉइंट मिल जाता है। फॉर एग्जाम्पल, पीसा की मीनार पूरी तरह से तब तक नहीं गिरेगी जब तक उसका सेंटर ऑफ मास उसके बेस सपोर्ट से आगे नहीं चला जाता। अगर ऐसा हुआ तो वो गिर जाएगी। हालांकि अभी तक ऐसा नहीं हुआ है, पर धीरे-धीरे ये उसे तरफ बढ़ रहा है, तो कह सकते हैं कि ये कभी भी हो सकता है। अगर आप बड़े पैमाने पर इसके बारे में बात करना चाहें तो हम कह सकते हैं कि धरती पर हर चीज़ अपनी पोटेंशियल एनर्जी को सबसे कम रखना चाहती है और धरती पर पोटेंशियल एनर्जी कम होती जाती है जैसे जैसे आप धरती की सरफेस के पास आते जाते हैं। चलिए नारियल पर वापस आते हैं। देखने से लगता है कि नारियल एक गोला है जिसके ऊपर एक कोन रखा हुआ है, पर क्या आप जानते हैं कि नारियल अंदर से खोखला होता है और उसके अंदर पानी होता है और नारियल का ज़्यादातर वजन उसके पानी में ही होता है। इसीलिए नारियल का सेंटर ऑफ मास कहाँ है वो नारियल के पानी पर डिपेंड करता है। और अब नारियल लेटी हुई पोजीशन में सबसे ज़्यादा स्टेबल है। और अब अगर आपको नारियल को खड़ा करना है तो आपको पानी को इस तरह हिलाना पड़ेगा। आप उसके अंदर के पानी को या तो अपनी उंगलियों से धक्का देकर हिला सकते हैं या फिर अपने हाथ को झटका देकर उसे मोमेंटम दे सकते हैं।
Like that, like that, yeah. <laughs> I need more practice, clearly.
याद रहे, आप नारियल के अंदर के पानी को हिलाकर उसे स्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। हम इसी तरह से एल रॉड्स को भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। जब आप एल रॉड को थोड़ा नीचे की तरफ झुकाते हैं तो उसका सेंटर ऑफ मास सबसे लोएस्ट स्टेबल पॉइंट पर चला जाता है, जिससे कि एल रॉड्स एक दूसरे को क्रॉस करती हैं। और जब आप एल रॉड्स को थोड़ा उठाते हैं तो एल रॉड्स अनस्टेबल हो जाती हैं और उनका सेंटर ऑफ मास अब यहाँ बन जाता है, जिससे वो एक दूसरे से दूर जाती है। इस वायरल हुई वीडियो में भी बिल्कुल यही हुआ है।
Wherever there are cracks in the floor and the ceiling, there there is a negative energy. That is why the cracks will form. For example, you can see when we keep a tulsi plant, the energy becomes positive, completely positive. Mm. When we remove the tulsi plant, again the zone becomes negative.
आप देख सकते हैं कि कैसे वो रॉड्स को उठा रहा है उन्हें दूर करने के लिए और झुका रहा है उन्हें पास लाने के लिए। इस वीडियो में जेम्स रैंडी भी इसी चीज़ को एक्सप्लेन कर रहे हैं।
If you're using the rods and they're sticking out like this, it's hard to keep them level and straight as well. In order to make them move back and forth, the tiniest movement of the hand or the tiniest flexing of the wrist is the only thing that's necessary for them to move and move a great deal, either whip up or down or diverge or cross in a great big motion.
ऐसा लगता है कि कई लोग चीज़ों पर प्राचीन भारत के विज्ञान का लेबल लगाते हैं ताकि उन्हें क्रेडिबिलिटी मिल सके।
Ancient Indian technology.
इसमें कुछ भी प्राचीन या भारतीय नहीं है। और दूसरी तरफ इस तरह के लोग हैं जो ऐसी चीज़ों को साइंटिफिक बताकर उन्हें रैशनलाइज करने की कोशिश करते हैं। अगर आपको ज़मीन के नीचे पानी ढूंढना है तो आप ग्राउंड वाटर डिपार्टमेंट या जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया से कांटेक्ट कर सकते हैं। ऐसा पॉसिबल है कि उन्होंने पहले से ही ज़मीन के नीचे कहाँ-कहाँ पानी है उसे मैप कर रखा होगा। इसीलिए इन स्कैमर्स पर अपना पैसा बर्बाद मत कीजिए, ये आपको सिर्फ बेवकूफ़ बना रहे हैं। जहां तक मुझे जानकारी है, इस स्कैम के लिए ये लोग पंद्रह से पचास हज़ार रुपए तक लेते हैं। तो अपने दोस्तों और परिवार वालों के साथ में ये वीडियो शेयर करके उन्हें जागरूक कीजिए। मैं आपसे फिर मिलूंगा, तब तक याद रखिए, science is dope.